जी हाँ नमस्कार दोस्तों आप हैं धक्कर जनकरी चैनल पर दोस्तों पहले इन डिपो में भेजेंगे कार्ड दूसरे चरण में हिसार समेत अन्य डिपो में भेजे जाएंगे कार्ड दोस्तों आज की क्या अपडेट है कि आपको गुर्मेंट फरियाना चंडिगड सोनिपत करनाल फ्रीदाबाद भीवानी और सिफसा डिपो शामिल है तो दोस्तों मुख्य अपडेट क्या है ऐसे मिलेंगे मॉबिल्टी कार्ड यहाँ पर आप देख सकते हैं नेशनल कॉमन मॉबिल्टी कार्ड बस स्टेंड पर बनेंगे यत्री को अपनी कैटागरी जैसे की विद्यार थी पुलिस पत्रकार सीनियर सिटीजन विद्वा अन्य कैटागरी से संबंदित दस्तावेज लेकर एस एस कार रिवहन विभाग ने पहले फेज में दस लाख नेशनल कॉमन मॉबिल्टी कार्ड बनवाए हैं जिसे पहले 6 रोडवेज डिपो में भेजे जाएंगे कौन-कौन से ऐसे 6 रोडवेज हैं जंडिगर सोनिपत करनाल फरीदवाद भिवानी और सिरसा इनमें शामिल हैं दोस् जितने भी कार्ड यात्रियों को या फिर पुलिस सिनियर सिटीजन को बाटे जाएंगे वह बिल्कुल निशलक होंगे इसके बाद में जितने भी कार्ड यात्रियों को मिलेंगे उनका चार्ज वसूला जाएगा तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 10 लाग का वसूला जाएगा चार्ज इसका वसूला जाएगा यहाँ पर मुख्षे बात यहाँ है कि दोस्तों आरक्षित कैटगरी वालों के बनेंगे कार्ड स्कैन करते ही खुलेगी डिटेल पूरी की पूरी विद्यार्थियों की कुंडली खुल जाएगी तै किलो मिटर से कार्ड भी बनाए जाएगी तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर देना और दोस्तों हम हर्याना की लेटस्ट न्यूज होती है उसको उसी टाइम पर डालने की कोशिश करते हैं तो दोस्तों आप से एक ही रिक्वेस्ट है कि आप चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब वाला बटन जरूर प्रेस कर लेना साथ में नोटिफिकेशन बैल वाला ओन कर लेना क्योंकि जैसे ही हम कोई भी वीडियो डालेंगे आपको ऊपर नोटिफिकेशन भी साथ के साथ मिल जाएगा तो धन्यवाद दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स टीक अपडेट नई वीडियो के साथ